शांत और अशांत हम बिना भाग दिए हुए कैसे निकालते हैं, तो इसको शांत और अशांत निकालने के लिए हमारा कुछ विधियां होता है, ठीक है। शांत निकालने का विधि होता है और जो शांत नहीं होता है वो क्या हो जाता है, अशांत होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो शांत निकालने का मेरा विधि क्या होता है, तो जो वही संख्या को हम शांत बोलेंगे जो हमारा इस रूल को फॉलो करता है, फार्मूला के रूल को, यानी कि p बटे टू के पावर m गुने पाँच के पावर n, यानी कि p बटे टू के पावर m गुना पाँच के पावर n, यानी कि इस रूप का जो होगा, इस रूप का जो भी संख्या हो जाएगा वह क्या कहलाएगा, मेरा शांत कहलाएगा। और जो संख्या इस रूप का नहीं होगा वह मेरा क्या कहलाएगा, अशांत कहलाएगा। अब हम देखते हैं कि कोई भी संख्या को हम कैसे निकालेंगे। तो जैसे यहाँ पर हमारा कोई क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, तेरह बटा दो सौ पचास, ठीक है। और एगो क्वेश्चन यहाँ पे हमारा दिया हुआ है कि सात बटे पैंतालीस। अब इस दोनों क्वेश्चन को हल करेंगे और हम बताते हैं कि कैसे हम इसको शांत और अशांत निकालेंगे। तो यहाँ पर मेरा जो तेरह बटे दो सौ पचास है ना, तो इसको क्या करेंगे, तो जो ऊपर वाला अंक रहेगा उसको हमको शांत और अशांत निकालने वाला में, तो जो ऊपर वाला अंक रहेगा उसको हम सेम टू सेम जैसे है वैसे छोड़ देंगे, समझ रही है ना, है? ऊपर वाला अंक को जैसे है वैसे हम छोड़ देंगे और नीचे वाला जो मेरा अंक रहेगा ना, यहाँ पर 250 है, तो यहाँ पर अभी तो मेरा 250 है, तो इस 250 को क्या हम करेंगे, अलग लिखेंगे और इसका गुणनखंड को तोड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दो से जब हम तोड़ेंगे तो कितना होगा मेरा 125, और 125 को कितना से तोड़ना पड़ेगा, तो दो से तो ये टूटेगा नहीं, कितना से टूटेगा, पाँच से, डायरेक्ट पाँच से टूटेगा क्योंकि तीन से भी नहीं टूटेगा। और दसवां के विद्यार्थी को डायरेक्ट पता होना चाहिए कि जब दो से नहीं टूटेगा, तीन से नहीं टूटेगा, तो क्या चीज़ से टूटेगा, पाँच से टूटेगा। तो पाँच से जब टूटेगा तो कितना बचेगा, पच्चीस। और फिर यदि पाँच से इसको हम तोड़ देते हैं तो कितना मेरा बच जाता है, पाँच बच जाता है। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर उस संख्या इसको यानी कि इसका गुणनखंड को हम यहाँ पर लिखेंगे। अब कैसे लिखेंगे तो तुमको अभी हम बता रहे हैं। तो यहाँ पर दो कै गो है, एगो, तो यहाँ पर लिख दो दो के पावर एक। और यहाँ पर देखो तो गुना में क्या है, पाँच कै गो है, तीन गो, तो इस बात को यहाँ पर लिख दो कि पाँच के पावर कितना है, तीन, यानी कि दो के पावर एक गुना पाँच के पावर तीन। और इतना जब लिखा गया तो यानी कि इसमें हम इसको देखेंगे कि यह कौन सा रूल को फॉलो किया। तो यहाँ पर देखो क्या हमको कहा है कि शांत होने का रूल है, या तो दो के पावर एम का मतलब कोई भी संख्या होना चाहिए, ठीक है, कोई भी संख्या है, एक आए दो आए चाहे जीरो आ जाए, चाहे कोई भी संख्या आना चाहिए। और फिर पाँच के पावर एन होना चाहिए, पाँच के पावर एन का मतलब दो और पाँच होना चाहिए, तो ही वह संख्या चाहे कोई भी संख्या क्या कहलाएगा, शांत कहलाएगा। तो यहाँ पर देखो तो दो और पाँच है ना, दो और पाँच है ना, और यहाँ पर भी दो है और पाँच है, केवल दो ये और पाँच ना आया है, तो इसका मतलब इसको हम क्या कहेंगे, शांत कह देंगे। ठीक है, शांत कह देंगे। अब कोई दिक्कत है शांत निकालने में? दिक्कत रहेगा नहीं, रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम उसको गुणनखंड तोड़ के देखेंगे और देखेंगे कि जो हमारा गुणनखंड में दो और पाँच आ गया तो इसका मतलब वह शांत है, और दो और पाँच के अलावा यदि कोई संख्या आ जाता है तो वह मेरा क्या कहलाता है, अशांत। अब यहाँ पर इस संख्या को बना करके देखते हैं और तब हम तुमको बताते हैं कि मेरा शांत और अशांत फिर वो कैसे कहलाएगा। तो यहाँ पर सात बटे पैंतालीस है ना, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बनाने के लिए ऊपर वाले को सेम टू सेम जैसे है वैसे हम लिख देंगे, और नीचे पैंतालीस है ना, तो यहाँ पर पैंतालीस को क्या करेंगे, हम तोड़ेंगे। कैसे तोड़ेंगे, पैंतालीस कितना मरतबे टूटेगा, तीन मरतबे, क्योंकि दो मरतबे तो टूटेगा नहीं, तीन मरतबे टूटेगा तो कितना बचेगा, पंद्रह, और फिर तीन मरतबे टूटेगा तो कितना बचेगा, पाँच, यही ना बचा। तो फिर यहाँ पर देखेंगे अब टूटेगा क्या, अब नहीं ना टूटेगा, तब क्या होगा, इसका जो गुणनखंड टूट के आया है उसको हम इसके नीचे लिख देंगे। क्या आया है, क्या गो तीन आया है, दो गो तीन आया है, तो तीन के पावर दो, और पाँच क्या गो आया है, एक गो आया है, तो पाँच के पावर क्या हम कर देंगे, एक लिख देंगे। यहाँ पर हमारे फॉर्मूला में क्या कहा है कि जब दो के पावर एम रहे, यानी कि केवल दो के पावर कुछ का बात करे और पाँच के पावर कुछ रहे तो ही वह क्या होगा, शांत होगा, वरना क्या हो जाएगा, अशांत। तो इसमें क्या आया है, एगो तीन आ गया है, तो जब भी दो और पांच के अलावा कोई भी संख्या आ जाएगा तो वह क्या कहलाएगा, अशांत। और समझ गए ना कि शांत और अशांत का क्या रूल है और यह कैसे निकाला जाता है, कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो इसको उतारो, बोल बोल लगा तो।